हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय द्वारा प्रवेश परीक्षा न करवाने को लेकर हाईकोर्ट द्वारा दिए गए फैसले का छात्र संगठन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने स्वागत किया है। ABVP ने विश्वविद्यालय प्रशासन पर छात्रों से लूट और उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने के आरोप लगाए हैं। साथ ही अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने विश्वविद्यालय के अधिष्ठाता अध्ययन समेत सभी दोषियों पर कार्रवाई की मांग की है। शिमला में पत्रकार वार्ता के दौरान अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के प्रदेश मंत्री विशाल वर्मा ने कहा कि कोरोना महामारी को विश्वविद्यालय ने अवसर में बदलकर गैर कानूनी तरीके से छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया और प्रवेश परीक्षा के नाम पर करोड़ों रुपए एकत्रित तो किए, लेकिन बाद में मेरिट के आधार पर दाखिला करवा दिया गया और आर्थिक संकट से जूझ रही प्रदेश की जनता को लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ी। फिर चाहे वे शिक्षक और गैर शिक्षक पदों की भर्ती के नाम पर 2000 की भारी भरकम आवेदन शुल्क वसूलने की बात हो या फिर पंचायत सचिव भर्ती के नाम पर बारह सौ रुपये आवेदन शुल्क लेने की। उन्होंने कहा कि इसके लिए अधिष्ठाता अध्ययन पूरी तरह से जिम्मेवार है और उन्हें तुरंत प्रभाव से पद से हटाने की मांग करती है और यदि पद से नहीं हटाया जाता है तो विद्यार्थी परिषद आंदोलन करेगी। विश्वविद्यालय द्वारा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पैड पर बीएड की नोटिफिकेशन जारी करने की निंदा की और कहा कि विद्यार्थी परिषद ने नोटिफिकेशन को लेकर निकालकर अपना लोगो लगाया था, लेकिन वही नोटिफिकेशन विश्वविद्यालय के कर्मचारियों ने वेबसाइट पर कैसे लगा दी, इसकी जांच होनी चाहिए।
देखिए, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय द्वारा जो अभी हाई कोर्ट का निर्णय हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के लिए आया, उससे ये सिद्ध होता है कि एंट्रेंस के नाम पर विश्वविद्यालय ने प्रदेश के हजारों छात्रों के साथ एक भद्दा मजाक और उनको लूटने का काम किया है। विद्यार्थी परिषद का संघर्ष पहले से ही प्रवेश परीक्षाएं करवाई जाएं, यही हमारा स्टैंड था और उस स्टैंड को जारी रखते हुए हमारे बहुत सारे कार्यकर्ता जख्मी हुए, घायल भी हुए, पुलिस की लाठियां भी खाई, लेकिन अंततः सच्चाई की जीत हुई। ये बहुत बड़ी बात है और विद्यार्थी परिषद उच्च न्यायालय के इस निर्णय का स्वागत करती है। और हम देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के अंदर ये जो गैर कानूनी तरीके से दाखिले करवाए गए, इसके पीछे जो जिम्मेवारी बनती थी वो जिम्मेवारी हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के अधिष्ठाता अध्ययन प्रोफेसर अरविंद कालिया की उसकी तानाशाही की वजह से ये सारा घटनाक्रम हुआ। उन्होंने बिना किसी चेयरमैन से डिस्कस किए हुए ये डिसीजन लिया था, जिसका परिणाम हिमाचल प्रदेश के हजारों छात्रों को भुगतना पड़ा। मेरिट के आधार पर जो एडमिशन्स करवाई गई उसमें बहुत सारे ऐसे छात्र जो मेरिट में जगह बना रहे थे, उन छात्रों को भी सीट नहीं मिल पाई। विद्यालय की कार्यप्रणाली आज आप एडम ब्लॉक के अंदर जाकर देखेंगे, एक भी ब्रांच आपको ऐसी नहीं मिलेगी जहां कर्मचारियों की कमी ना हो। प्रदेश के कोने-कोने से आया छात्र इस प्रशासन की गलतियां, इस प्रशासन की लापरवाही की वजह से आज यहां धक्के खाने को मजबूर है। ये इससे ज्यादा शर्म की बात मुझे लगता है नहीं कि कोई और हो सकती है। प्रदेश विश्वविद्यालय ने जो दो दो हजार रुपये आवेदन शुल्क लेकर गैर शिक्षक कर्मचारियों की भर्ती प्रक्रिया की जो अधिसूचना जारी की थी, वो भर्ती प्रक्रिया शीघ्र पूरी की जाए, ये भी हमारा मांग है। और जो पंचायत सचिव की भर्ती के नाम पर बारह सौ रुपया लूटने का काम विश्वविद्यालय प्रशासन कर रहा है, ये भी, इसका भी विद्यार्थी परिषद कड़ा विरोध करती है। और ये पंचायत सचिव की भर्ती का आवेदन शुल्क कम किया जाए, ये भी हमारी मांग है।
कल एक एन ने एक मामला उठाया था कि जो बीएड की काउंसलिंग है वो आपके ABVP के पैड पर जारी की गई थी, तो किसकी इसमें चूक देखते हैं?
बीएड की वो जो नोटिफिकेशन थी वो एक जनवरी को जारी होती है, वो आठ जनवरी को विश्वविद्यालय की वेबसाइट के ऊपर जारी होती है। एक जनवरी को जब वो नोटिफिकेशन हमारे पास आती है तो स्वाभाविक रूप से विद्यार्थी परिषद अपना लोगो हर नोटिफिकेशन के ऊपर लगाती है, लेकिन जो विश्वविद्यालय के कर्मचारी थे, जो वहाँ के IT cell चलाने वाले थे, वो उनकी लापरवाही का नतीजा है कि बिना जांचे परखे इधर उधर से आई नोटिफिकेशन को उन्होंने विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर दिया। तो इसमें हमारा यही मानना है कि हमारे लोगों का गलत इस्तेमाल हुआ है, हम उसकी कड़ी निंदा करते हैं और उन अधिकारियों की लापरवाही को देखते हुए उनके ऊपर कार्रवाई की मांग भी करते हैं।